पालघर में संतों की हत्या हुई उसमें और जो उत्तर प्रदेश की जो संतों की हत्या हुई उसके विषय में मैं 10 सेकंड कुछ कहना चाहूँगा। स्वामी दीपांकर जी, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि पालघर में जो संतों की हत्या हुई वो हत्या अलग थी और उत्तर प्रदेश में हत्या अलग है। ये संत नहीं थे। अंतरात्मा आपकी जागृत हुई, हम आपके साथ थे, हमने महाराष्ट्र सरकार के गृह मंत्री का इस्तीफा मांगा, लेकिन आपकी आत्मा जागृत नहीं हुई। आज इन संतों को बेरहमी से मारा गया। ये बुलंदशहर में दो संतों की जो हत्या हुई तो एक सवाल तो पूछते। विश्व हिंदू परिषद मौन, RSS मौन, बजरंग दल मौन, अखाड़ा परिषद मौन।
अमीश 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 मुझे एक मुझे भी दस सेकंड दे दीजिए।
आप, आप एक सवाल तो पूछते। आपने कैसे तय कर लिया कि दो साधुओं के, स्वामी दीपांकर मुझे कंप्लीट करो, आपने बहुत लंबा बोला है, मुझे सुन तो लो, मुझे कंप्लीट तो करने दो। स्वामी दीपांकर, आपने एक बार ये तो पूछा होता उत्तर प्रदेश की सरकार से, हैं?
क्योंकि आपको पता नहीं आप गलत जानकारी दे रहे हैं आचार्य जी। आप गलत
स्वामी दीपांकर कह रहे हैं
मुझे क्या
जानकारी दे रहे हैं आचार्य जी।
आप गलत जानकारी दे रहे हैं।
पता नहीं?
आप गलत जानकारी दे रहे हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि सबसे पहले पूछने वाला व्यक्ति ही मैं था।
नहीं, तुम्हें जानकारी सही है, आपको कौन सी जानकारी सही है?
सबसे मैं, मैं ये कह रहा हूँ आचार्य जी आज सुनिए आप गलत कह रहे हैं इसीलिए मैं सही कर दे रहा हूँ कि आपने शायद
सुनिए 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 सुनिए, हाँ मुझे भी पता, मेरी मेरी पुलिस अधिकारियों से वहां बात हुई है। अरे सुनिए सुनिए सुनिए, पहले सुनिए। अरे भाई मैंने आपको नहीं टोका, आप क्यों टोकना चाह रहे हैं?
चलिए आप बोल लीजिए आप बोल
मेरी बात को खत्म करके फिर आप मुझे जवाब दीजिएगा।
स्वामी दीपांकर कह रहे हैं Acharya Pramod Krishnam आप गलत जानकारी दे रहे हैं, अनर्गल बात कर रहे हैं।
ओके, मेरी पुलिस अधिकारियों से वहां बात हुई, लोकल, मैं गलत जानकारी नहीं दे रहा, गलत जानकारी ये दे रहे हैं और आप इनकी पक्ष में मत खड़े होइएगा। मैं कहना चाहता हूं दो संतों की हत्या हुई, रात हत्या हुई।
नहीं, मैं किसी के पक्ष में नहीं खड़ा हो रहा, मैं तो आपको जानकारी दे रहा हूं।
सुनिए अमीश देवगन जी, प्लीज प्लीज अमीश देवगन, आपने कभी दीपांकर को नहीं टोका, मुझे क्यों टोकते हैं? मैं पूछना चाहता हूं स्वामी दीपांकर से कि दो संतों की हत्या जब पालघर में होती है तब साजिश होती है, तब सरकार निकम्मी होती है, लेकिन जब उत्तर प्रदेश के अंदर होती है, बेरहमी से दो संतों की हत्या होती है और एक आदमी को पकड़ के बंद किया गया है, एक आदमी को जो पकड़ के बंद किया गया है, क्या गले बात उतरती है कि उसने लाठी डंडे से और तलवार से दो संतों की हत्या कर दी और चिल्लाए ना हो?
जी। एक सेकेंड जी जी, टॉपिक टॉप आप।
अमीश भाई मैं बोल दूँ?